Hello Everyone, मेरा नाम Shourya Kant Sahu है और मैं आज आपको बताऊंगा top 10 badminton racket under 2000 rupees. तो गाइस जितने रैकेट मैं आपको बता रहा हूँ वो Most Sell Badminton Racket है 2000 के अंदर। तो जो मेरा पहला रैकेट है वो योनेक्स का नैनो रे लाइट 89। इसके मटेरियल की बात करूँ तो जो इसका शाफ्ट और जो फ्रेम बना है वो कार्बन ग्रेफाइट से बना है। Head Shape की बात करूँ तो एक आइसोमेट्रिक Head Shape देता है हमें। Balance Point की बात करूँ तो एक हेड हैवी badminton racket है। Generally nano ray series head light racket को बिलोंग करती है, लेकिन ये वाला जो रैकेट है वो एक हेड हैवी badminton racket है। String Tension की बात करें तो आप इसमें मैक्सिमम 30 एल बी एस तक लगा सकते हैं। शाफ्ट की बात करें तो ये एक मीडियम फ्लेक्सिबल शाफ्ट है। Grip Size की बात करें तो जी फोर इसका Grip Size है एंड ओवरऑल वेट की बात करूँ तो ये इसका फाइव यू इसका वेट है जो कि seventy five to seventy nine gram है। तो गाइज मैं इसकी फाइनली प्राइस की बात करूँ तो आपको सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ से मिलना चालू हो जाएगा। प्राइस में थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। आज से दो साल पहले इसका प्राइस था फिफ्टीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़, क्या पता आज से एक साल बाद इसका प्राइस हो जाए नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़, तो कुछ कह नहीं सकता। साथ ही साथ ये कहाँ डिलीवर हो रहा है उस पर भी डिपेंड करता है। तो गाइस मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ जाके ले सकते हैं। तो गाइस जो मेरा सेकंड रैकेट है वो Li-Ning का टर्बो एक्स नाइन्टी टू है। इसके मटेरियल की बात करूँ तो dynamic optimum frame, Aerotech beam system, carbon graphite technology से बना है। साथ ही साथ Balance Point की बात करूँ तो एक हेड हैवी badminton racket है three, three zero five M M. Head shape की बात करूँ तो एक आइसोमेट्रिक Head Shape हमें देता है। String Tension की बात करूँ तो आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल बी एस तक लगा सकते हैं। शाफ्ट की बात करूँ तो एक मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip Size की बात करूँ तो एच टू इसका Grip Size है एंड इसकी वेट की बात करूँ तो eighty five to eighty seven gram में आपको बीच में मिल जाएगा। तो गाइस फाइनली मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो आपको नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। तो आ, ये, ये रैकेट के साथ अभी किटबैग फ्री चल रहा है तो अमेज़ॉन में, तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाके ले सकते हैं। अगर आपको यही सीरीज़ के रैकेट फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड में चाहिए तो आप Li-Ning का टर्बो एक्स सेवेंटी जी फोर ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा रैकेट है। खाली उसमें थोड़ा मटेरियल में चेंज है, बाकी सब कुछ सेम है। तो गाइस जो मेरा थर्ड रैकेट है वो एपिस का फिनापी टू थर्टी टू है। मटेरियल की बात करूँ तो कार्बन ग्रेफाइट से बना है। Balance Point की बात करूँ तो हेड हैवी badminton racket है। Head Shape की बात करूँ तो आइसोमेट्रिक इसका Head Shape है। String Tension की बात करूँ तो इसमें आप मैक्सिमम थर्टी एट एल बी एस तक लगा सकते हैं। तो गाइस यहाँ मेरा मानना है कि थर्टी एल बी एस से कम लगाए क्योंकि वो भी बहुत होता है। शाफ्ट की बात करूँ तो एक मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip Size की बात करूँ तो जी टू इसका Grip Size है। एंड वेट की बात करूँ तो आपको अराउंड एटी सेवन ग्राम के बीच में मिल जाएगा। तो फाइनली मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो आपको ये सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। गाइस जो मेरा फोर्थ रैकेट है वो Li-Ning का जी four three seven zero zero super light है। तो गाइस ये Li-Ning का न्यूली लॉन्च रैकेट है, काफ़ी लाइट वेट है और बहुत अच्छे इसके फीचर्स है। इसके मटेरियल की बात करें तो high tension slim shaft, aerotomic beam system, dynamic optimum frame, full high carbon graphite से बना है। साथ ही साथ इसके Balance Point की बात करें तो हेड हैवी badminton racket है। Head Shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक Head Shape हमें देता है। String Tension की बात करें तो थर्टी एल बी एस तक आप इसमें मैक्सिमम लगा सकते हैं। शाफ्ट की बात करें तो ये मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip Size की बात करें तो एच टू इसका Grip Size है। एंड इसकी वेट की बात करूँ तो फाइव यू इसका वेट है जो कि सेवेंटी एट ग्राम के अप्रॉक्स है आपको। तो इसकी प्राइस की बात करूँ तो आपको ये मिल जाएगा नाइनटीन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ में। सो गाइस जो मेरा फिफ्थ रैकेट है वो योनेक्स का नैनो रे लाइट नाइन आई है। इसके मटेरियल की बात करूँ तो एक कार्बन ग्रेफाइट से बना है। Balance Point की बात करूँ तो ये इवन बैलेंस और हेड हैवी के बीच में लाई करता है। Head Shape की बात करूँ तो इसका आइसोमेट्रिक Head Shape है। String Tension की बात करूँ तो आप इसमें मैक्सिमम ट्वेंटी एट एल तक लगा सकते हैं। शाफ्ट की बात करूँ तो एक मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। साथ ही साथ Grip Size की बात करूँ तो जी फोर इसका Grip Size है जो कि three point two five inches है। एंड वेट की बात करूँ तो आपको ये मिल जाएगा seventy five to seventy nine gram के बीच में, जो कि फाइव यू है। और फाइनली प्राइस की बात करूँ तो टू थाउजेंड रुपीज़ में आपको ये मिल जाएगा। सो गाइस जो मेरा सिक्स रैकेट है वो योनेक्स का मसल पावर थर्टी थ्री लाइट है। इसके मटेरियल की बात करूँ तो कार्बन ग्रेफाइट से बना है। Balance Point की बात करूँ तो इवन बैलेंस Badminton Racket है। Head Shape की बात करूँ तो आइसोमेट्रिक इसका Head Shape है। String Tension की बात करें तो आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल तक लगा सकते हैं। आ, साथ ही साथ इसके शाफ्ट की बात करें तो एक मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip Size की बात करें तो जी फोर इसका Grip Size है। एंड वेट की बात करें तो थ्री यू इसका वेट है जो कि eighty five to eighty nine gram के बीच में मिल जाएगा। तो गाइस इसके फाइनली प्राइस की बात करूँ तो आपको नाइन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा हायर है twenty one hundred rupees twenty two hundred rupees के अराउंड, तो आप ले सकते हैं इसी यही सीरीज़ का मसल पावर ट्वेंटी नाइन लाइट, वो भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। सो गाइस जो मेरा सेवन रैकेट है वो Li-Ning का सुपर सीरीज एट जी फाइव है। इसके मटेरियल की बात करूँ तो सेम है जी फोर के टाइप। Balance Point की बात करें तो हेड हैवी Badminton Racket है। Head Shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक इसका Head Shape है। String Tension की बात करें तो आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल बी एस तक लगा सकते हैं। शाफ्ट की बात करें तो एक मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। साथ ही साथ इसके Grip Size की बात करें तो एच टू इसका Grip Size एंड वेट आपको eighty five to eighty nine gram के बीच में मिल जाएगा। फाइनली मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो आपको ये फिफ्टीन हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। सो गाइस जो मेरा एट रैकेट है वो विक्टर का एरो स्पीड इलेवन है। इसके मटेरियल की बात करूँ तो कार्बन ग्रेफाइट से बना है। फ्रेम की बात करें तो एरोडायनामिक इसका फ्रेम है। साथ साथ जो टेक्नोलॉजी यूज़ है वो नैनोटेक टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है इसमें। Balance Point की बात करें तो एक हेड हैवी Badminton Racket है। Head Shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक इसका Head Shape है। String Tension की बात करें तो ट्वेंटी एट एल बी एस इसमें आप मैक्सिमम String Tension लगा सकते हैं। साथ साथ जो इसका शाफ्ट है वो एक स्टिफ इसका शाफ्ट है। Grip Size की बात करूँ तो जी फोर इसका Grip Size एंड इसकी वेट की बात करूँ तो आपको मिल जाएगा एटी से एटी फोर ग्राम के बीच में। फाइनली प्राइस की बात करूँ तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। सो गाइस जो मेरा नाइन्थ रैकेट है वो योनेक्स का आर्क सेबर सिक्सटी नाइन लाइट है। इसके मटेरियल की बात करूँ तो कार्बन ग्रेफाइट से बना है। Balance Point की बात करूँ तो even balance and head heavy के बीच में लाई करता है। Head Shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक इसका Head Shape है। String Tension की बात करें तो थर्टी एल बी एस तक आप इसमें लगा सकते हो मैक्सिमम। शाफ्ट की बात करूँ तो एक मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip Size की बात करूँ तो जी फोर इसका Grip Size एंड वेट की बात करूँ तो फाइव यू है जो कि seventy five to seventy nine gram के बीच में है। आ, अगर इसकी प्राइस की बात करूँ तो आ, ये आपको मिल जाएगा नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड। इस सीरीज़ में मैं एक और रैकेट सजेस्ट कर सकता हूँ आपको, योनेक्स का आर्क सेबर लाइट टेन आई।
सो गाइस जो मेरा टेन रैकेट है वो योनेक्स का वोल्ट्रिक टू हंड्रेड टी एच है। यहाँ टी एच डिटरमाइन करता है टॉफिक हिदायत एडिशन। इसके मटेरियल की बात करूँ तो कार्बन ग्रेफाइट प्लस टंगस्टन से बना है। Head Shape की बात करूँ तो आइसोमेट्रिक इसका Head Shape है। Balance Point की बात करूँ तो हेड हैवी Badminton Racket है। String Tension की बात करूँ तो आप इसमें मैक्सिमम 24 एल तक लगा सकते हैं। शाफ्ट की बात करूँ तो ये मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip Size की बात करूँ तो जी फोर इसका Grip Size है। एंड फाइनली इसकी वेट की बात करूँ तो ये आपको मिल जाएगा फोर यू इसका वेट है जो कि एटी टू एटी फोर ग्राम के बीच में मिल जाएगा। फाइनली प्राइस की बात करूँ तो ये आपको एटीन हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड मिल जाएगा। सो गाइस ये थे मेरे top ten racket. So guys आप सोच रहे होगे कि मैंने Yonex seven thousand I six thousand I को क्यों नहीं रखा है, वो भी बहुत ज़्यादा सेल होने वाले रैकेट हैं। आ, इसके रीज़न ये है कि जो इसका मटेरियल बना है वो एक एल्यूमिनियम से बना है और आ, कहीं ना कहीं आप जो जितने रैकेट मैं बता रहा हूँ कहीं ना कहीं मैक्सिमम कार्बन से बने हैं। तो जब हम कार्बन वाले रैकेट और एल्यूमिनियम वाले रैकेट को कंपेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं कार्बन वाले रैकेट थोड़े से एडवांटेज में रहते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये दो रैकेट को नहीं रखा है। बाकी आप कोई बुराई नहीं है रैकेट में, आप ये भी ले सकते हैं, ठीक है। तो गाइस ये था मेरे TOP 10 Racket.